दोस्तों, स्वागत है आपका A2z accounting school में। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे working capital turnover ratio के बारे में। Working capital turnover ratio क्या होती है, इसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो working capital turnover ratio, जैसे इसके नाम से ही पता लग रहा है, वर्किंग कैपिटल टर्नओवर यानी वर्किंग कैपिटल आपकी होती है करंट एसेट। यानी वर्किंग कैपिटल हम दो तरह से कैलकुलेट करते हैं, ग्रोस वर्किंग कैपिटल और एक net working capital. Gross working capital में हमारी इक्वल आती है करंट एसेट के, और नेट वर्किंग कैपिटल अगर हमें निकालनी हो तो हम करंट एसेट से करंट लायबिलिटीज को माइनस कर देते हैं तो हमारी नेट वर्किंग कैपिटल आ जाती है। अब यहाँ पे टर्नओवर से क्या मीनिंग है? टर्नओवर का मीनिंग है आपकी सेल से रेवेन्यू से, यानी कि आपकी जो सेल हुई है, जो रेवेन्यू है, उसको हम टर्नओवर बोलते हैं। तो working capital turnover ratio जो हमें बताती है हमारी जो सेल है और हमारी जो वर्किंग कैपिटल है उस दोनों के बीच के रिलेशन को। इसका जो फार्मूला होता है, हम नेट सेल को डिवाइड करते हैं नेट वर्किंग कैपिटल से। वही जैसे अभी मैंने बताया कि हमारी जो सेल, सेल में से हम माइनस करेंगे सेल रिटर्न को, यानी जितना भी हमारा माल जो हमने सेल किया था वो वापस हमारे पास आ गया किसी वजह से, क्वालिटी की वजह से, किसी भी वजह से, तो उसको हम माइनस कर देते हैं सेल में से, तो हमारी नेट सेल आ जाती है। और नेट वर्किंग कैपिटल की हम करंट एसेट से करंट लायबिलिटीज को माइनस कर देंगे तो हमारी नेट वर्किंग कैपिटल आ जाएगी। और जब हम नेट सेल को नेट वर्किंग कैपिटल से डिवाइड करेंगे तो हमारी वर्किंग कैपिटल टर्न रेशो आएगी, जो कि हमारी टर्म्स में आएगी। अब हम एक एग्जांपल के द्वारा जान लेते हैं कि वर्किंग कैपिटल टर्न रेशो को हम कल कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो मैंने कुछ फिगर्स लिए हैं बैलेंस शीट की और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की, जिससे हम वर्किंग कैपिटल टर्न रेशो को कैलकुलेट करेंगे। जो आपके करंट एसेट और करंट लायबिलिटीज आपको बैलेंस शीट में मिलती हैं, जो सेल और सेल रिटर्न है वो आपको मिलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो अब मेरे को सबसे पहले नेट वर्किंग कैपिटल में कैलकुलेट करता हूँ, तो मेरी जो करंट एसेट है वो फाइव लाख है और करंट लायबिलिटीज मेरी थ्री लाख है, तो मेरी नेट वर्किंग कैपिटल आ गई है दो लाख। ऐसे मेरी सेल साढ़े छः लाख थी, उसमें से पचास हज़ार की सेल मेरी वापस आ गई है, सेल रिटर्न्स आ गई है, तो मेरी नेट सेल बची है छः लाख। अब मैं वर्किंग कैपिटल टर्न रेशो निकालने के लिए छः लाख का डिवाइड करूँगा दो लाख से, तो मेरा आंसर आएगा थ्री, यानी कि जो मेरी वर्किंग कैपिटल टर्न रेशो आएगी वो थ्री टाइम्स आएगी। तो ओके दोस्तों, thank you.